है गाईज वालकम और वालकम बैक तो मैं चानल आई होप यू आप जैसे के आप जानते हैं दिवाली बहुत नजदीक है प्राइमर लगाने से जितने भी आपके ओपन पोसेस है वो मिनमाईज हो जाते हैं और आपका जो मेकप है वो लॉग लास्टिंग हो जाता है और जो फाउंडेशन होता है वो बहुत अच्छे से ब्लेंड होता है उसके बाद फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पर यूज कर रही हूँ लैकमे 925 फाउंडेशन यह मुझे पता नहीं क्यों I obsessed with it मुझे इतना जादा पसंद आता है यह वाला फाउंडेशन पहले मुझे पसंद नहीं था बड़ जब मैंने इसको continue मेकप करना चालू किया इस फाउंडेशन से तबसे मुझे यह फाउंडेशन बहुत जादा पसंद आता है उसके बाद मैंने क्या किया एक वेट ब्लेंडर से मैं इसे अच्छे से पुरा ब्लेंड कर ले रही हूँ flawless make-up के लिए सबसे जादा होता है आपका foundation का blend होना आप जितना patient से अपने foundation को blend करेंगे न उतना ही जादा आपका foundation जो है वो बहुत अच्छे से blend होगा और आपका जो make-up है वो बिल्कुल flawless लगेगा कहीं से भी crease बिल्कुल भी नहीं आएगी so यहाँ पर मैंने वीडियो को थोड़ा सा जादा जल्दी जला दिया था उसके बाद मैंने concealer के लिए यहाँ पर use किया Swiss beauty का concealer अपने high points पे focus करते हुए मैं इसे अच्छे से apply कर ले रही हूँ as you can see eyes को depth देने के लिए आपको जो है वो upward motion पे इसको इस तरीके से tap करना है और इसके बाद मैंने यहाँ पे कुछ और अपने जो मेरे points जिने मुझे highlight करने है मैंने यहाँ पे अपने chin पे nose पे और forehead पे इसे अच्छे से apply कर लिया है और beauty blender के help से इसे अच्छे से मैं blend कर लूँगी उसके बाद मैं यहाँ पे eye को bake कर रही हूँ और उसके लिए मैंने inside cosmetic का यहाँ पे loose powder use कर रही हूँ इस तरीके से enterize पे मैं लगा लूँगे अगर आप extra dry skin वाले है ना तो आप 2 minute से जाधा जो powder है उसके बिल्कुल भी मत रखेगा मैं भी extra dry skin वाली हूँ इसलिए मैंने सिर्फ 2 minute के लिए ही रखा था नहीं तो उस पे क्या होगा आपको crease आ जाए अगर आप makeup lover है और आपको बहुत पसंद है आई makeup करने का तो आपको definitely यह वाली जो आई palette है यह जरूर पर्चस करने चाहिए इसमें आपको 63 shades मिल जाते हैं एक palette में ही आपको इतने सारे shades मिल जाएंगे कि आपको 10 palette लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी तो यहाँ पे मैंन कर ले रही हूं यह देखें उसके बाद यहाँ पर मैंने liner के लिए यूज किया है लैक में का लैक में कर नी सौरी मेबलीन का नियॉयोक liner और यह मुझे पसंद है personally मैं आपको highly suggest करूंगी अगर आप चाहते हैं अच्छा liner budget में liner चाहते हैं तो मैं आपको suggest करूंगी कि आप liner पर जा सकते हैं मुझे भी liner बहुत ज़्यादा पसंद है और इस तरीके से मैं एक normal अपना eyeliner यहाँ पर अप्लाई कर ले रही हूं उसके बाद मैं यहाँ पर मसकारा के लिए अप्लाई कर रही हूं purple का मसकारा अच्छा यह वाला मसकारा यूज करने से क्या होता है आपको eyelashes अलग से लगाने की जरुवत नहीं पड़ती यह मतब इसमें बहुत अच्छे से आपके जो lashes है वो बहुत सुन्दर दिखती है इसी मसकारा से तो आपको अलग से लगाने की जरुवत नहीं पड़ेगी उसके बाद मैंने यहाँ पर शुगर का लिया था palette और इसमें आपक करते हैं आपको जो prefer आपको जो मतलब यूज करना हो आप वो shade पर आप जा सकते हैं और इसी brush इसी palette की help से मैं contour कर ले रही हूं highlight कर ले रही हूं और blush भी इसी palette से लगा ले रही हूं यहाँ पर मेरा favorite part है blush मुझे blush लगाना बहुत जादा पसंद है तो यहाँ पर बस मैं अप Instagram पर tag जरूर कीजेगा और मुझे अच्छा लगेगा कि अगर आप मुझे tag करेंगे और इस makeup को recreate करेंगे तो यहाँ पर मैं अपने high points में अच्छे से highlighter लगा ले रही हूं और highlighter बहुत जादा pigmented था guys अब सारे makeup को हमें lock करना है तो यहाँ पर मैंने Swiss beauty का makeup fixer लिया है हलका सा जलन देता है लेकिन ठीक है उसके बद मैंने यह ना नया shade use किया है Maybelline का और guys यह shade मुझे बहुत जादा पसंदाया है सारे product की purchase link आपको मेरे description box में मिल जाएगी तो अगर आप कोई भी product लेना चाहें तो आप वहां से जाके देख सकते हैं so yeah guys यहाँ पे यह मेरा जो makeup है व subscribe to my channel और yeah guys अगर आप चाहते हैं मैं किसी makeup look को create करूँ तो प्लीज मझे comment पे जरूर बतायेगा और yeah अगर आपको यह वीडियो पसंदा है तो प्लीज लाइक और शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलना मैं मिलती हूं मेरे next video पे till then take care bye bye and happy diwali to all